Why middle class people get failure? आखिर मिडिल क्लास के लोग असफल क्यों हो जाते हैं? फ्रेंड्स, आज के दौर में सभी देश की मानव जाति पैसा कमाने के पीछे भाग रही है। सभी लोगों को पैसा कमाना है और अमीर भी बनना है, पर सिर्फ 10% लोग ही सफल हो पाते हैं। बाकी बचे 90% लोगों में 20% लोग गरीब और 70% लोग अपनी पूरी ज़िंदगी मिडिल क्लास में ही गुजार देते हैं और अपनी कई सारी ख्वाहिश पूरी करे बिना ही मर जाते हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्यों लोग गरीब ही रह जाते हैं? क्यों मिडिल क्लास पीपल कभी सफल नहीं हो पाते हैं? ऐसी क्या वजह है कि उनका सपना कभी सच नहीं हो पाता? क्योंकि मैं भी एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ, इसी वजह से मैंने सोचा कि आखिर ऐसा क्यों होता है कि पूरी दुनिया में सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा लोग अपनी ज़िंदगी मिडिल क्लास में ही निकाल देते हैं और उनकी ज़्यादातर ख्वाहिशें सिर्फ सपना बनकर ही रह जाती हैं। इसी वजह से मैंने कुछ केसेस स्टडी किए हैं जिनमें मुझे कुछ बातों का पता चला है। ज़्यादातर केसेस में यही कारण होता है हम लोगों के असफल होने का। चलिए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से आखिर मिडिल क्लास के लोग असफल क्यों हो जाते हैं। पॉइंट नंबर वन, जिम्मेदारियों के बोझ तले दब जाना। ज़्यादातर मिडिल क्लास के लोगों की असफलता के पीछे यही मुख्य वजह है कि उन पर जिम्मेदारियों का बोझ इतना ज़्यादा होता है कि वह इस बोझ तले पूरी तरह से दब जाते हैं और कभी भी उठ नहीं पाते। वो जितना भी कमाते हैं वो सारा पैसा अपने परिवार में ही खर्च हो जाता है। इसके चलते वो लोग दिन के 12 से 16 घंटे काम करते हैं और मानसिक तनाव में ही रहते हैं। एक रिसर्च से ये बात साबित हुई है कि मिडिल क्लास के लोग इसी तनाव के चलते अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी भी आगे नहीं बढ़ पाते हैं। Point number two, middle class सोच। मिडिल क्लास के लोगों की दूसरी सबसे बड़ी तकलीफ़ उनकी सोच है। हमेशा नेगेटिव ही सोचते हैं। आपको आज कई सारे ऐसे बड़े-बड़े लोग नजर आएंगे जो एक समय में गरीब थे, लेकिन अपने जुनून और सोच की वजह से उन लोगों ने अपनी किस्मत बदली है। ऐसे ही कुछ लोग हैं कर्नल सैंडर्स। केवल पाँच साल की उम्र में उन्होंने अपने पिता को गुमा दिया था और दस साल के बाद अपनी माँ से भी बिछड़ गए थे। इसके बाद वो एक हज़ार नौ बार अलग-अलग जगह से रिजेक्ट हो गए थे, जिसके चलते पैंसठ साल की उम्र के बाद अपना बिजनेस स्टार्ट किया। यह वही कंपनी है जो पूरी दुनिया में के एफ सी के नाम से जानी जाती है। Steve Jobs. Steve Jobs Apple company की स्थापना करने वाले स्टीव जॉब्स की ज़िंदगी में कभी भी दुखों की कमी नहीं रही है। उनके पास पढ़ाई करने के लिए, खाने खाने के लिए पैसे नहीं थे। कई कई दिन तो बाहर ज़मीन पर सोना पड़ता था। कई धार्मिक जगहों में मुफ्त में भोजन करना पड़ता था। ऐसी हालत में भी उन्होंने कभी हार नहीं मानी और सफल होकर दुनिया के सामने एक उदाहरण पेश किया। शाहरुख खान। आज भले ही शाहरुख खान की गणना सुपरस्टार में की जाती है, लेकिन उन्होंने भी अपनी ज़िंदगी में काफ़ी दुख झेले हैं। वो भी एक मिडिल क्लास से ही थे। सिर्फ पंद्रह साल की उम्र में माँ की और पच्चीस साल की उम्र में पिता की मृत्यु भी हो गई थी। सारी जिम्मेदारियों से अकेले ही लड़कर आगे बढ़े और आज एक सफल इंसान में शामिल हुए।
खैर, इन लोगों के हाथ पैर तो फिर भी सलामत थे, लेकिन कई सारे लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने विकलांगता के बावजूद भी इतिहास रचा। उनके बारे में आप हम लोग अपनी अगली वीडियो में बात करेंगे। पॉइंट नंबर थ्री, रिस्क उठाने से डरना। आज अगर हम अपने आसपास नज़र डालेंगे तो ज़्यादातर लोगों की सोच यही होगी कि सिर्फ नौकरी ही करनी चाहिए। अगर कोई इंसान कुछ नया करना चाहता है तो सभी लोग आकर उस पर टूट पड़ेंगे और कहेंगे कि चुपचाप नौकरी कर, क्योंकि आज के दौर में बिजनेस करना असंभव है। अगर फेल हो गया तो ऐसे सवाल कर बच्चे का मनोबल तोड़ देते हैं और वो लड़का अपनी पूरी ज़िंदगी सिर्फ नौकरी में ही गुजार देता है और कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता। Point number four, time pass करना। अगर आज हम बात करें समय की बर्बादी की तो इसमें मिडिल क्लास के लोग सबसे ऊपर नज़र आते हैं। मिडिल क्लास के लोग अपना समय सोशल मीडिया और गेम खेलने में ही निकाल देते हैं और रिसर्च के मुताबिक पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया का इस्तेमाल करने में भारत दूसरे नंबर पर आ गया है। आज कई सारी ऑनलाइन पैसा कमाने की तरकीब हम लोगों को मिल रही है, लेकिन इसका इस्तेमाल कोई नहीं करता। अगर रोज़ाना हम समय के एनालिसिस की बात करें तो पता चलेगा कि मिडिल क्लास के लोग, खास करके पंद्रह से पैंतीस उम्र वाले लोग, तीन से चार घंटे फालतू में बर्बाद करते हैं। और अगर यही समय सही जगह पर लगाया जाए तो हम आगे बढ़ सकते हैं, जैसे blogging, affiliated marketing, YouTube freelancer और इसी तरह हम अपनी जिम्मेदारियों के बोझ को भी उठा सकते हैं। पॉइंट नंबर फाइव, किसी भी काम को करने में शर्मिंदगी महसूस करना। दोस्तों, मिडिल क्लास का एक बहुत बड़ा कारण यह भी है जिसके चलते हम अपने परिवार का खर्च नहीं उठा पाते। आज के दौर पर अगर कोई पढ़ा लिखा इंसान अपनी जॉब से तंग आकर आगे बढ़ने के लिए कोई नया तरीका आजमाने की कोशिश करता है तो उसके परिवार वाले कहते हैं कि ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, तू पढ़ा लिखा है, लोग क्या कहेंगे। यही सोच के कारण मिडिल क्लास के लोग कभी भी आगे नहीं बढ़ पाते हैं और उनको हर बार यही डर लगा रहता है कि लोग क्या सोचेंगे। अगर आगे बढ़ना है तो यह बात समझनी होगी कि कोई भी काम बड़ा या छोटा नहीं होता, छोटी होती है तो हमारी सोच जो कि हमें आगे नहीं बढ़ने देती। पॉइंट नंबर सिक्स, हमेशा किस्मत को कोसते रहना। दोस्तों, गरीब और मिडिल क्लास के लोग सपने तो देखते हैं पर इसको पूरा करने के लिए कभी भी मेहनत नहीं करते। हमेशा किस्मत के भरोसे ही बैठे रहते हैं और रोते रहते हैं कि भगवान तूने मुझे गरीब क्यों बनाया। अगर खुद पर भरोसा हो तो इंसान ज़रूर आगे बढ़ता है। चलिए मैं ये बात आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ। एग्जाम्पल, एक गरीब आदमी था जो हमेशा भगवान से शिकायत करते रहता था कि मुझे गरीब क्यों बनाया और मेरे सामने वाले को अमीर क्यों बनाया। रोज़ रोज़ की शिकायत सुनकर एक महान व्यक्ति ने कहा, चलो आज उसको जवाब दे ही देता हूँ कि तू गरीब क्यों है। इसके लिए उस महान व्यक्ति ने उस अमीर आदमी से बात की और उस अमीर आदमी को उस गरीब आदमी की ज़िंदगी जीने के लिए कहा। इस तरह गरीब आदमी और अमीर आदमी एक ही ज़िंदगी जीने लगे। दोनों व्यक्तियों को उस महान आदमी ने एक मछली पकड़ने वाली छड़ी दी और अब दोनों की हालत एक जैसी ही थी। दोनों के पास एक झोपड़ी थी। अब महान व्यक्ति ने जो छड़ी दी थी इससे दोनों ही मछली पकड़ने लगे। पहले ही दिन दोनों ने दस दस मछलियाँ पकड़ी। मछली पकड़ने के बाद जो पहले से ही गरीब था उस आदमी ने सारी मछलियाँ बेच दी, जिसको उसने दो हज़ार रुपये में बेचा।
जो उसने एक ही दिन में अपने परिवार को अच्छा खाना और कपड़ा दिलाने में खर्च कर दिए। वहीं दूसरी तरह वो इंसान था जो अमीर से गरीब बना था। उसने सिर्फ नौ मछलियाँ बेची और एक मछली अपने परिवार के साथ मिलकर थोड़ा थोड़ा खा लिया, जिससे उसके पास अठारह सौ रुपये बचे। इस बचे हुए पैसों में से उसने अगले दिन एक हज़ार रुपये देकर एक नई छड़ी खरीदी और पाँच सौ रुपये देकर एक मजदूर रख लिया और बाकी के रुपये बचा कर रख लिए। अगले दिन उस गरीब इंसान को दस मछलियाँ मिली, वहीं दूसरे इंसान को बीस मछलियाँ मिली, क्योंकि उसने एक मजदूर रखा था। गरीब इंसान ने फिर सारे पैसे मौज मस्ती में खर्च कर दिए। वहीं दूसरे इंसान ने आज भी सिर्फ दो मछलियाँ खाकर अपने परिवार के साथ खाना खाया और बची हुई अठारह मछलियाँ बेचकर छत्तीस सौ रुपये से दो छड़ियाँ खरीदी और तीन मजदूर भी रख लिए। फिर इसके पास सौ रुपये और बचे। ऐसा कुछ दिनों तक चलता रहा। वो गरीब इंसान हर दिन दस मछलियाँ पकड़ता और इसको बेचकर सारा पैसा खर्च कर देता, जबकि दूसरा इंसान जिसको भगवान ने गरीब बनाया था उसने अपने दिमाग से कई सारे लोगों को रख लिया। अब उसको काम करने की ज़रूरत नहीं थी, इसके लिए कई सारे मैनेजर और अकाउंटेंट भी रख लिए और पहले से भी ज़्यादा अमीर बन गया। कुछ दिनों के बाद शिकायत करने वाला आदमी आज भी भगवान से यही शिकायत कर रहा था कि हे भगवान, तूने मुझे गरीब क्यों बनाया। अब आप ही समझदार हैं कि इंसान अपने कर्मों से और समझदारी से गरीब बनता है, ना कि किसी भगवान के बनाने से। इसका मतलब यह है कि लोग अपनी सोच के कारण गरीब होते हैं। निष्कर्ष, जैसे कि हमने बात की कि क्या अंतर है मिडिल क्लास और अमीर लोगों के बीच में। यहाँ पर हम अमीरी गरीबी की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन मिडिल क्लास लोगों के असफल होने की बात कर रहे हैं। अगर हम मिडिल क्लास के लोग अच्छी तरह से अपनी ज़िंदगी पर एनालिसिस करें तो अपने फालतू के समय को सही जगह पर लगाकर अमीर ना ही सही पर इतने कैपेबल तो बन ही सकते हैं कि अपनी और अपने परिवार की ख्वाहिशें पूरी कर सकें। यदि ऐसा होता है तो यह सफलता ही कहलाती है। दोस्तों, अगर आपको मिडिल क्लास पीपल असफल क्यों होते हैं वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों, परिवार और सोशल मीडिया पर शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आपको सीखने के लिए कुछ नया मिला तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हम आगे भी ऐसी वीडियो लेकर के आते रहें। तो दोस्तों, मिलते हैं अपनी एक नई वीडियो के साथ। इसी तरह से आप हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।